Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आप दो ई एम ए यूज़ करिए, चाहे वो इंट्राडे हो चाहे वो पोजीशन हो। एक ई एम ए होगा मेरा 25 ई एम ए, दूसरा मेरा ई एम ए होगा 200 ई एम ए। ये दो ई एम ए आपको यूज़ करना चाहिए अगर आप पोजीशन में काम कर रहे हैं। प्रीवियस टाइम इसके एनालिसिस के बेसिस पे ही मैं आपको 1500 से 1470 के इन बिटवीन प्रिडिक्शन एंट्री दिया। उसके बाद 1550 का टारगेट यहाँ पे लगा स्टॉक में, उसके बाद स्टॉक फॉलो होते हुए 1550 का ट्रेलिंग लग गया। अब स्टॉक में जब ट्रेलिंग लगा है तो हम लोगों को जब स्टॉक में अपॉर्चुनिटी मिलती है तो री एंट्री भी करवाना चाहिए। तो उसी के बेसिस पे आज स्टॉक में मुझे एंट्री दिख रही है और एंट्री मुझे दिख रही है मैट्रिक्स सीरीज पे, एंट्री मुझे दिख रही है आरएसआई पे, एंट्री मुझे दिख रही है एमएसीडी पे। ईएमए अभी कंफर्मेशन नहीं है, पर ईएमए 2 से 3 दिन के अंदर आपको कंफर्म कर देगा कि स्टॉक कहाँ से लेके कहाँ तक ऊपर जाने वाला है। तो मैं पहले आरएसआई से स्टार्ट करता हूँ। आरएसआई इस बार भी ओवरसोल्ड नहीं हुआ, 40 आरएसआई पे बायर्स को होल्ड कर रहा है, इसका मतलब स्टॉक के अंदर बाइंग है। मैट्रिक्स सीरीज आपको पता है माइनस टू हंड्रेड ये हमारा मेजर सेलिंग लेवल होता है, जहाँ पे माइनस टू हंड्रेड के नीचे है। और ये बात भी मैं आपको कभी भी कंफर्म करके बताता हूँ, माइनस लेवल में कभी भी हम लोगों को स्टार मार्क इंडिकेशंस दिखते हैं, इसका मतलब है कि इसमें हेवी सेलिंग होते हुए, हेवी सेलिंग खत्म होते हुए हेवी बाइंग हो रहा है। जब हेवी बाइंग हो रहा है तो हम लोगों को अपॉर्चुनिटी बाइंग के तरफ दिखता है। और उसी तरीके से star mark indication plus, plus level पे कहीं पर भी होता है, प्लस टू हंड्रेड लेवल पे होता है, ऊपर होता है, तो वहाँ से इमीडिएट सेलिंग आने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो अभी ये जो अपॉर्चुनिटी है अपने indusind Bank में हेवी बाइंग की है, फाइनल क्लबिंग है और स्टॉक में आरएसआई ओवरसोल्ड नहीं हो रहा है, तो अपॉर्चुनिटी तो मिस नहीं कर सकते। तो अभी स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे, रिसेंट ब्रेकआउट एंड सप्लाई यहाँ पे, माइनर ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे, जो हमारे दो two hundred E M A and twenty five E M A के आसपास है। अब यहाँ पे हम लोग को एक ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे भी है, दूसरा ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे भी है, तो इमीडिएट बाइंग शो होने के चांसेस यहाँ पे है। तो यहाँ पे सजेशन क्या रहेगा मेरा, सिंपल सजेशन रहेगा 14, अभी 1444 चल रहा है, 1440 से लेके हम लोग 1410 के इन बिटवीन एंट्री करेंगे। एवरेज क्वेश्चन मार्क रहेगा, जब तक लेवल ब्रेक नहीं करता हम लोग एवरेज नहीं ले सकते। अगर ट्रेलिंग के साथ टारगेट लग गया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा जो 1470 रहेगा टारगेट, 1510 हमारा टारगेट रहेगा। ट्रेलिंग के साथ अगर हम लोग काम कर रहे हैं तो fifteen twenty five, sorry, sorry, 1525 हम लोग ट्रेलिंग टारगेट लेके चलेंगे indusind Bank में। यही थे दोस्तों मेरे लेवल indusind Bank में फ्रेश बाइंग के। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.